चट पूजा के दौरान बड़ा हथसा सेलफी लेते छे लोग नदी में डूब गए जिले में अलग-अलग जगहों पर चट पूजन के दौरान युवकों के डूबने से छित्र में मातम किस्ते दी है पहली घटना देव गाउं कुदवाली छेत्र के सलमेरपुर गाउं की है जहांपर पोकरे में डूबने से एक युवक की मरत्य हो गई काफी प्रियास के बाद प्रतक के शव को पोकरे से बाहर निकाला गया जानकारी के अनुसार देवगाउं कुदवाली छेतर के सलमेरपुर गाउं में सररविवार की सुबा एक पोकरे में गाउं की महिलाओं द्वारा छट पूजा की जा रही थी गाउं के दरजनों युवक पोकरे में इस दोरान इसनान भी कर रहे थे कि अचानक से एक यूबक डूबने लगा जिसको इसनान कर रहे अन्य साथियों ने बचाने का प्रयास किया परंतु वय डूब गया घंटो प्रयासों के बाद ग्रामीडो की मदद से यूबक को बाहर निकाला गया ग्रामीडो यूबक को सामदा एक स्वास्तर केंद्र लाल गंज पहुचाए गया जहां डॉक्टरों ने देखते ही उसको मृत गोशित कर दिया पुलिस के अनुसार हाथसे में मृतक की सनाक्त, विफुली आदो, उम्र भीष, पुत्र राम भरोसी, निवासी सलमेरपुर देवगाओं की तौर पर हुई है वही शव बरामत करने के बाद पुलिस ने सव का पंचनामा कर परिजनों को सौप दिया धन्यवाद